क्या युवा तिकड़ी में जिग्नेश होंगे congress के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद? क्या congress के सबसे बड़े इक्का साबित होंगे जिग्नेश? gujrat में अपने सियासी वनवास को खत्म करने के जद्दोजहद में जुटी congress इस बार कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती है। इसके लिए पार्टी प्रदेश के युवा तुर्कों पर गले लगाने की कवायद में जुटी है। अल्पेश को अपने साथ जोड़ने के बाद congress जहां एक और हार्दिक के साथ मोल भाव कर रही है, वहीं dalit नेता जिग्नेश को भी अपने पाले में करने के लिए पूरा जोर लगा दिया है। राजनीतिक जानकारों की माने तो इस युवा तिकड़ी में जिग्नेश congress के लिए सबसे ज्यादा फायदेमंद साबित होने वाले हैं। आंदोलनों के जरिए अपनी पहचान बनाने वाले जिग्नेश की लोकप्रियता सिर्फ gujrat तक सीमित नहीं है। दलितों से जुड़े मामलों को उठाने के चलते जिग्नेश को दिल्ली से लेकर यूपी, राजस्थान और झारखंड तक में एक अलग पहचान मिली। gujrat में dalit वोटरों की संख्या करीब 7% है, लेकिन राष्ट्रीय स्तर की बात करें तो इनकी संख्या करीब 15% के आसपास है। 2014 के लोकसभा चुनाव में दलितों ने bjp को वोट दिया था, जिसका नतीजा ये हुआ कि पार्टी ने यूपी की सभी 14 रिजर्व सीटें जीत ली। यूपी विधानसभा चुनाव में भी दलितों का रुझान bjp के पक्ष में देखने को मिला। ऐसे में अगर जिग्नेश congress में जाते हैं तो इससे bjp को बड़ा नुकसान हो सकता है, लेकिन जिग्नेश की यही पहचान congress को देशव्यापी फायदा दिलाएगा। वो युवा हैं, तेज तर्रार हैं। यही वजह है कि ऊना आंदोलन के जरिए पहचान बनाने वाले जिग्नेश में congress को एक उम्मीद की किरण दिख रही है। पार्टी जिग्नेश का इस्तेमाल सिर्फ gujrat ही नहीं बल्कि देश की सियासत में भी कर सकती है। 2014 के लोकसभा चुनाव की तरह 2019 में dalit वोटरों की अहम भूमिका रहने वाली है। इन वोटरों को congress के पाले में करने में जिग्नेश बड़ी भूमिका निभा सकते हैं। लिहाजा ये कहना गलत नहीं होगा कि dalit युवा चेहरों की कमी से जूझ रही congress के लिए जिग्नेश इक्का साबित होंगे। India news viral की रिपोर्ट।